हेलो दोस्तों, Paisanomics में आपका स्वागत है और आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि upstox में आप अकाउंट कैसे बनाएं। ओके, तो चलो शुरुआत करते हैं। तो इसके पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये जो प्रोसेस है टोटली ऑनलाइन प्रोसेस है, जहाँ से अभी हम जो मोबाइल इंटरफेस है upstox का वो मैंने लॉगिन किया, यहाँ पे ओपन किया हुआ है। अभी प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हो और इसकी लिंक भी मैंने मेंशन की है जहाँ से आप ये अकाउंट ओपन कर सकते हो। तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में आप वो चेक कर लीजिए। तो upstox में जब हम अकाउंट ओपन करेंगे तो टोटल अकाउंट ओपनिंग की जो प्रोसेस है ऑनलाइन है और यहाँ पे आपको बॉटम साइड में क्रिएट एन अकाउंट करके एक ऑप्शन है जहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करना है और आप सीधा ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर सकते हो। अभी डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लग सकते हैं, तो सिंपल डॉक्यूमेंट से ज़्यादा कुछ आपको वहाँ पे बड़े you know वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट नहीं है। बेसिक डॉक्यूमेंट्स है, जैसे आइडेंटिटी प्रूफ के लिए आपका पैन कार्ड है, वहाँ पे वो लगेगा, ठीक है, पैन कार्ड लगेगा। उसके साथ आपका एक आधार कार्ड वहाँ पे लगेगा। आप इसकी फ़ोटो भी निकाल के रख सकते हो आपके जो है मोबाइल ऐप में। उसके बाद आपका सिक्स मंथ का जो है बैंक स्टेटमेंट भी निकाल के रखेंगे तो बहुत बढ़िया होगा, ठीक है। सिक्स मंथ बैंक स्टेटमेंट ये आपको ज़रूरी है वहाँ पे, ओके। और सेकंड जो है ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड, ये थर्ड और फोर्थ आपका जो है एक ब्लैंक पेपर जो है, ब्लैंक पेपर के ऊपर जो है आपका सिग्नेचर करके वहाँ पे रेडी रखिए, क्योंकि वो आपको अपलोड करने पड़ते हैं। ई के वाई सी होता है और ई के वाई सी में आपको यहाँ पे सिग्नेचर भी लगेगी। तो ये आपको चार डॉक्यूमेंट्स मैक्सिमम लगते हैं। आपका जो इन्फॉर्मेशन है जो आपको और उसमें यूज़ करनी है, आपका ईमेल आईडी आपको वहाँ पे लगेगा, तो ये आपको ध्यान रखना ही है। लेकिन साथ में जो है आपको आपका जो है ईमेल आईडी जहाँ पे आपको आपके मेल्स आने आने वाले हैं, जो भी आप ट्रेड करोगे, कॉन्ट्रैक्ट नोट या आपके पासवर्ड रीसेट हो गए, ये सारे welcome kit आपको वहाँ पे मिलेगी। ईमेल आईडी लगेगा वहाँ पे, तो वो रेडी बना के लीजिए अगर आपके पास नहीं है। आप एक मोबाइल नंबर आपको लगेगा जो आप हमेशा आपके साथ रखते हो, क्योंकि वहाँ उसके ऊपर ही ओटीपी आता है, उसके ऊपर ट्रेड कंफर्मेशंस आते हैं, ओके। और कभी अगर आप कॉल करते हो upstox में तो आपको आपके रजिस्टर मोबाइल से अगर कॉल करते हो तो आपका कॉल जल्दी वहाँ पे कनेक्ट भी होता है और आपका जो भी कॉल करना है, ट्रेड करना है, व्हाटएवर, तो सारी चीज़ें जो आपकी जल्दी सॉर्ट आउट होती है। तो ये सारी बेसिक चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, ओके। तो अभी चलो इसकी जो है प्रोसेस शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे और आज ये अकाउंट हम ओपन करेंगे। क्रिएट अकाउंट के ऊपर मैंने क्लिक किया हुआ है, तो ये पूरा एक पेज खुल गया हुआ है, ओके। और यहाँ पे जो है टोटली आपका अकाउंट जो है demat account है टोटली फ्री में खुलता है, ओके। डिस्काउंट ब्रोकर है और काफ़ी कम ब्रोकरेज इसकी लगती है, ठीक है। तो सबसे पहले अभी ईमेल आईडी यहाँ पे मेंशन करना है, मैं अभी यहाँ पे ईमेल आईडी मेंशन करूँगा।
तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने मेरा, मेरे ईमेल आईडी मेंशन कर दिया हुआ है और साथ में मेरा रजिस्टर मोबाइल नंबर जो मुझे चाहिए वो मेंशन किया है। अभी मैं यहाँ पे करूँगा ओटीपी के लिए रिक्वेस्ट और ये हो जाएगी प्रोसेस शुरू। तो यहाँ पे मेरा जो है ओटीपी आ चुका है और मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है। अभी यहाँ पे जो बेसिक इन्फॉर्मेशन वो आपको फिल करनी है, सबसे पहले आपका जेंडर, ओके, यहाँ पे जेंडर पे सिलेक्ट आपको करना है। उसके बाद आपका मैरिटल स्टेटस सिलेक्ट करना है, जैसे मैं अभी सिलेक्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। सबसे पहले जेंडर, उसके बाद मैरिटल स्टेटस है, आपकी एनुअल इनकम आपको मेंशन करनी है, ओके। उसके बाद जो है आपका एक्सपीरियंस, टोटल वर्क एक्सपीरियंस जो है वो आपको मेंशन करना है। तो ये सारी चीज़ें मैं अभी फिल कर रहा हूँ यहाँ पे, आप भी साइमल्टेनियसली कर सकते हो मेरे साथ अकाउंट ओपन। और यहाँ पे पॉलिटिक्स पर्सन, अगर आप पॉलिटिक्स से बिलोंग करते हो तो ओके करिए, अदरवाइज आप नो यहाँ पे कर दीजिएगा, ठीक है। तो ऑक्यूपेशन आप क्या करते हो वो भी मेंशन करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आप आउट ऑफ इंडिया से हो, आपकी कोई इनकम आती है इंडिया के बाहर से, वो भी आपको वहाँ पे कंफर्मेशन देना पड़ता है कि is your resident countries of tax residence other than India. मतलब अगर आप बाहर जा रहे हो, आपको बाहर से इनकम है तो आपको वो वहाँ पे मेंशन करना पड़ता है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी मेरा कोई यहाँ पे नहीं है तो मैं यहाँ पे नो क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं सारी जो चीज़ें इसको एग्री करूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पे इसको नेक्स्ट पे क्लिक कर, तो देखिए सबमिट करने से पहले वापस एक बार आपको जेंडर मेंशन करना है, मैरिटल स्टेटस, आपकी एनुअल इनकम कितनी है, आपका ट्रेडिंग एक्सपीरियंस कितना है, वो भी मायने रखता है, पॉलिटिकल एक्सपीरियंस हो या नहीं, आपका ऑक्यूपेशन क्या है, आप कौन से सेक्टर में काम करते हो, प्राइवेट हो या पब्लिक हो, वो आपको सिलेक्ट करना है, गवर्नमेंट सेक्टर से हो या रिटायर हो, ठीक है, वो आपको देखना है, वो आप सिलेक्ट कर लीजिए। और अगर आप इंडिया से बाहर आपको इनकम अदर इनकम है या फिर आप बाहर काम कर रहे हो इंडिया के बाहर, एनआरआई हो आप, तो यहाँ से आप मेंशन कर सकते हो यस में। तो इस तरीके से फिर आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। इसका जो नेक्स्ट स्टेप है यहाँ पे आपको बताएगा कि आप जो अकाउंट ओपन कर रहे हो वो किस सेगमेंट्स में आपको खोलना है। तो मैं कहूँगा जब आप अकाउंट ओपन करते हो, खास करके इन्वेस्टमेंट और आपको ट्रेडिंग में भी इंटरेस्टेड हो, तो आप equity, currency, future and option and commodity, ये तीनों में हमेशा अकाउंट ओपन करिए, जिसे कहते हैं ऑल इन वन अकाउंट। मतलब मेरा जो काम है बहुत ही ईजी हो जाएगा काम करते समय। मुझे चाहिए तभी करेंसी में अपॉर्चुनिटी मिलेगा तो मैं करेंसी में भी कर सकता हूँ, कमोडिटी में मिलेगा तो कमोडिटी में भी कर सकता हूँ। अभी यहाँ पे उनके जो लीवरेजेस है, मतलब कि आप जो प्लान ले रहे हो या जो भी आप वहाँ पे ट्रेडिंग के लिए जो अकाउंट ओपन करने वाले हो, राइट। सबसे पहले यहाँ पे उन्होंने मेंशन ही किया है कि डिलीवरी जो है ये टोटली you know free है, इसका कोई चार्जेस नहीं है। बाकी जो आप ट्रेडिंग करोगे उसमें आपको दो प्लान है, ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ पर ट्रेड भी है और थर्टी रुपीज़ पर ट्रेड। इसका मतलब क्या है? ट्रेड का मतलब होता है कि जब वो एग्जीक्यूट होगा, ओके, मतलब एग्जीक्यूटेड ऑर्डर, उसे कहते हैं ट्रेड। आपने जो ऑर्डर डाला और वो एग्जीक्यूट हो गया, मतलब आपको बाय करना था फिर वो बाय हो गया, ओके, आपको सेल करना था वो सेल हो गया, तो आपको ट्वेंटी रुपीज़ या थर्टी रुपीज़ जो भी आप यहाँ पे, अ, यहाँ पे, अ, प्लान ले रहे हो उसके अकॉर्डिंगली वो लगेगा। फिर आप एक क्वांटिटी प्लेस करिए या फिर एक लाख क्वांटिटी कितना ही आपको बाय करना है आप कर सकते हो, तो वहाँ पे आपको कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। मतलब अगर मैं यहाँ पे एक क्वांटिटी बाय करना चाहता हूँ कोई रिलायंस का तो मुझे थर्टी ट्वेंटी रुपीज़ ही लगेगा। अगर मैं यहाँ पे हज़ार शेयर भी लेता हूँ तो ट्वेंटी रुपीज़ ही एक ऑर्डर का लगता है। तो ऑर्डर अगर एग्जीक्यूट नहीं होता है तो फिर आपको पैसे नहीं लगते हैं। ओके, तो इसलिए आपका कॉस्टिंग बहुत कम हो जाता है। तो इसीलिए जब हम इसका अलग से वीडियो बनाएंगे ब्रोकरेज चार्जेस के ऊपर, या तो बहुत ही अच्छे से मैं आपको वहाँ पे समझाऊंगा। तो फिलहाल यहाँ पे जो बेसिक्स है, बेसिक्स पे मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पे थोड़ा सा आप ध्यान देंगे तो जब प्रायोरिटी बेसिस पे है, प्रायोरिटी में क्या हो रहा है देखिए, थर्टी रुपीज़ वो ट्रेड बोल रहा है पर ट्रेड, ओके, लेकिन इसमें आपको एक्सपोजर ज़्यादा है, fifteen x leverage on equity cash free delivery trades forever. और जो ट्वेंटी रुपीज़ वाला है वो twelve x leverage equity cash free delivery trades forever. इसका मतलब है कि जब मैं अगर ट्वेंटी रुपीज़ का प्लान ले रहा हूँ तो मुझे जो एक्सपोजर है, जो यहाँ पे जैसे ट्वेल्व लिखा हुआ है कि मेरे हज़-, पास हज़ार रुपया है तो मैं बारह हज़ार तक का इक्विटी लीवरेज मतलब ट्रेडिंग के लिए ले सकता हूँ। और मैं अगर ये थर्टी का लेता हूँ तो मुझे यहाँ पे पंद्रह हज़ार का लीवरेज मिलेगा against one thousand rupees margin money. Okay, तो इसीलिए ये आपको चूज करना है, आपका टर्नओवर आप कितना करते हो, आपको रिस्क कितना आप टेकर हो, उसके अकॉर्डिंगली आप ये प्लान सिलेक्ट करिए। फिलहाल, अ, मैं बेसिक पे यहाँ पे क्लिक करूँगा। ओके, मैं ज़्यादा बड़ा रिस्क टेकर नहीं हूँ तो इस तरह के ट्वेंटी में कर रहा हूँ। और उसके बाद अगर आपको कोई यहाँ पे, अ, ऑफर अगर आपको कुछ मिलता है, जैसे आप अभी लिंक से जाओ, मैं डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक मेंशन किया हुआ है, वहाँ से आप डायरेक्टली कर सकते हो। अगर आपके पास कोई कूपन है या कुछ है नहीं, क्योंकि काफ़ी टाइम क्या होता है इसमें ऑफर्स भी चलते हैं कि आप अभी अकाउंट ओपन करोगे तो इतना डिस्काउंट मिलेगा, ये सारी चीज़ें भी उसमें होती है। अभी हमारे पास कुछ नहीं तो हम यहाँ पे सीधा नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो फिर ये नेक्स्ट आपको, अ, देखिए यहाँ पे आ चुका है कि कॉन्ग्रेचुलेशन, मेरा नाम भी आ चुका है, you have a chance to win a free stock. Okay, तो open your account today and stand a chance to win a surprise stocks, winner will notify by SMS. तो इनके अलग-अलग जो, अ, कैंपेन चलते हैं वो कैंपेन में भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। इसको येस कर देते हैं यहाँ पे। ओके, और देखिए फिर बाद में आपको बैंक अकाउंट से यहाँ पे डिटेल्स भरनी है। जैसे मैंने आपको कहा था बैंक स्टेटमेंट रेडी रखना है, तो आपको बैंक अकाउंट नंबर भी यहाँ पे फिल करना पड़ेगा। तो अभी मैं यहाँ पे मेरी जो है बैंक अकाउंट नंबर में क्या लगेगा, देखिए मेरा नाम लगेगा, मेरा आईएफएससी कोड लगेगा, मेरा बैंक अकाउंट नंबर लगेगा, और ये बैंक अकाउंट नंबर मुझे दो बार यहाँ पे मेंशन करना है। और अकाउंट कौन सा है मेरा, सेविंग अकाउंट है या फिर करंट अकाउंट, वो हिसाब से मुझे वो सिलेक्ट करना है। तो चलो मैं इन्फॉर्मेशन ये फिलअप कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने मेरी डिटेल्स अभी मेंशन कर दी है और अभी मैं सेविंग अकाउंट और नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करने जा रहा हूँ।
तो मैंने नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया है। अभी इसकी नेक्स्ट प्रोसेस यहाँ पे होगी जहाँ पे मुझे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। देखिए यहाँ पे उन्होंने पहला जो है इसमें ही आपको बताया हुआ है कि sign on on a white paper, take a picture and upload. Okay, तो मैंने आपको पहले भी कहा था कि आपको ये रेडी रखना है, तो चलो मैं इसको अपलोड करता हूँ। उसके बाद और क्या वो भी देख लेते हैं। इनकम प्रूफ है, तो यहाँ पे देखिए आईटीआर या छः महीने का बैंक स्टेटमेंट वो भी हमने रेडी रखा हुआ है, ठीक है, नॉट नाउ, ठीक है। उसके बाद फिलहाल इतना कर लेते हैं, चलो। तो ये मैं अभी टैप टू अपलोड में जाऊँगा, अलाउ करूँगा यहाँ से। यहाँ पे जो आप जब भी आप इनकम प्रूफ ऐड कर रहे हो तो आप क्या यहाँ पे सबमिट करने वाले हो आप देखना चाहिए। जैसे मैं अभी यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट ऐड करने वाला हूँ तो मैं यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया हुआ है। अभी इसको मैं अपलोड करूँगा तो यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट मेरा अपलोड हो चुका है और अभी नेक्स्ट के लिए हम जाएंगे। ओके, यहाँ पे मुझे नेम मेंशन कर रहा है और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे आ, मेरी जो फ़ोटो है अपलोड हो चुकी है सक्सेसफुली। और जब आप फ़ोटो लेते हो तो आप कौन से लोकेशन से फ़ोटो ले रहे हो वो भी यहाँ पे आ, ये डिवाइस पूछता है या एप्लीकेशन पूछता है। तो इस तरीके से आपको लोकेशन भी उनका जो आपकी लोकेशन है वहाँ पे वो आपको एनेबल कर देनी है, तो सिस्टम ऑटोमेटिकली वो कैप्चर कर लेता है। तो उसके बाद नेक्स्ट स्टेप देखते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप जो है उसमें यहाँ पे आप रेफ़र भी कर सकते हो किसी को। आपके थ्रू कोई अगर अकाउंट ओपन करता है तो आपको थ्री हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ पे you know एक रेफरल जो है फ़ीस मिलता है, तो एक प्लस पॉइंट यहाँ पे आपका हो जाता है, ठीक है। आप इसको अभी हम इसको स्किप कर देंगे और वीडियो को कंटिन्यू करेंगे। अभी यहाँ पे आपको ईमेल आईडी के जो वेरिफिकेशन है वो पूछे जाते हैं और उसके बाद फिर आपको ओटीपी आएगा आपके ईमेल आईडी पे। तो मैंने ईमेल आईडी यहाँ पे मेंशन कर दिया है मेरा। अभी मैं यहाँ पे इसके ओटीपी ईमेल आईडी पे मंगवा लेता हूँ। तो मेरा ओटीपी मुझे मिल चुका है और मैं अभी करूँगा नेक्स्ट प्रोसेस। तो यहाँ पे आपको साइन अप फॉर फ्री कर देना है। ओके, तो यहाँ पे देखिए आपका मोबाइल नंबर जो है आपके आधार कार्ड से लिंक है क्या नहीं वो आपको मेंशन करना पड़ेगा। तो मेरा लिंक है, मैं यहाँ पे इसको ओके कर देता हूँ और इसको कंटिन्यू कर देता हूँ, ठीक है। तो वापस सेम यहाँ पे जो है, ठीक है, जो ऑफर्स आपको आ रहे हैं, बेनिफिट्स आपको क्या-क्या मिलेंगे वो यहाँ पे ये पेज पे उन्होंने मेंशन किया हुआ है, जिसमें आपको बोला गया है कि फ्री डीमेट trading account होगा ये आपका, और thirty days of unlimited brokerage credit भी है, free delivery trades for the life भी है। तो चलो इसको कंटिन्यू करते हैं।
तो यहाँ पे ई सिग्नेचर वाला जो है, जैसे मैंने पहले कहा था आपको, जो आपने साइन किया हुआ है, ओके, और आधार कार्ड है, तो यहाँ पे ई साइन का वेरिफिकेशन आपको लेना पड़ेगा। ये मैंडेटरी होता है हर जगह। तो इसको हम ठीक है कंटिन्यू करते हैं यहाँ पे ई साइन विथ आधार। तो यहाँ पे आपको सिस्टम पूछता है कि आपको ई साइन पे क्लिक करना है और जैसे आप ई साइन पे क्लिक करोगे, आपका जो रजिस्टर नंबर है वहाँ पे आपको ओटीपी आएगा। उसके बाद आपको आपको आधार कार्ड लिंक करना है और उसका भी आपको एक ओटीपी मिलेगा। तो चलो प्रोसेस कंटिन्यू करते हैं। ई साइन पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मुझे सिक्योरिटी कोड आ चुका है और मैं इसको सबमिट कर रहा हूँ अभी। तो उसके बाद पूरा ये जो एप्लीकेशन है आपका, ओके, ये पेपरलेस वाला हो जाता है, ओके। और जैसे हमने अभी वहाँ पे जो सिग्नेचर अपलोड की है, तो आपको यहाँ पे जस्ट साइन साइन जो साइन नाउ वाला ऑप्शन है या बॉटम में, यहाँ पे आपको उसको क्लिक कर देना है। तो हम पहले वो अभी कर देते हैं, तो प्रोसेस जो है अपनी कंटिन्यू हो जाएगी। तो जैसे हमेशा हम जब ये कोई भी पेपरलेस अकाउंट ओपन करते हैं तो उसमें हमारा जो सिग्नेचर वेरिफिकेशन, आधार कार्ड जहाँ पे लिंक होता है खास करके एनएसडीएल के साथ, तो वहाँ पे ये वेरिफिकेशन आपको पूछेगा। तो यहाँ पे आपको टर्म्स जो है उसकी कंडीशंस एक्सेप्ट करनी है और आपका आधार कार्ड नंबर यहाँ पे डालना है। तो मैं अभी मेरा आधार कार्ड नंबर यहाँ पे डालूंगा, उसका ओटीपी डालूंगा और इसको वैलिड करूँगा। तो यहाँ पे मुझे मेरा ओटीपी भी आ चुका है, इसको भी मैं कर देता हूँ वेरीफाई ओटीपी। तो यहाँ पे देखिए सक्सेस हो चुका है, ओटीपी भी वेरीफाइड हो चुका है और जो आपकी ये जो पेपरलेस जो है प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी है दोस्तों यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे अपनी जो एप्लीकेशन जो है यहाँ पे सबमिट हो जाता है। फिर उनका वहाँ पे जो बैक ऑफिस है, बैक एंड से ये चेक किया जाता है कि जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे सबमिट किए हैं ये सब वहाँ पे प्रॉपर है कि नहीं। आपके बैंक स्टेटमेंट, आप एक ध्यान रखिए, जब भी आप बैंक स्टेटमेंट अपलोड करोगे तो आपका आईएफएससी कोड जो है वो बैंक स्टेटमेंट में दिखना चाहिए। अगर नहीं है तो आप कैंसिल चेक आप वहाँ पे अपलोड कर सकते हो। और ये सब प्रोसेस होने के बाद आपका आपका अकाउंट जो है दोस्तों ये एक्टिवेट हो जाएगा। तो यहाँ पे ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, ओके। और जो उनका जो स्क्रूटिनी है अगर आता है तो ठीक है, अगर नहीं आता है तो ये अकाउंट जो है अपना एक से दो दिन में पूरी तरीके से ओपन हो जाएगा दोस्तों। इस तरीके से आप upstox में जो है पूरा ऑनलाइन पेपरलेस अकाउंट ओपन कर सकते हो। तो वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और अच्छा लगा है तो शेयर करिए। Thank you very much.